हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मैगी से एक टेस्टी और क्रिस्पी भेल कैसे बनती है। तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो। भेल बनाने के लिए हमें चाहिए एक पैकेट हमने मैगी का लिया है। अब हम इसको क्रश कर लेंगे। हमें क्रश की हुई मैगी चाहिए। पैकेट के अंदर ही हम इसको क्रश कर लेंगे और क्रश करने के बाद हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। मसाला हम इसका साइड में रख देंगे और ये बाद में हम यूज़ करेंगे। और देखिए इस तरह से हमें क्रश की हुई मैगी चाहिए। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें एक चम्मच हम ऑयल डालेंगे। ऑयल हमें एक चम्मच ही डालना है, ज़्यादा नहीं चाहिए। अब इसमें हम क्रश की हुई मैगी डाल देंगे और इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते रहेंगे। मैगी को हम लगातार चलाते रहेंगे और करीब एक मिनट के बाद इसका रंग चेंज होने लगेगा। ये देखिए हल्का सा इसका कलर चेंज हो गया है। अभी मैगी को थोड़ा और भुनेंगे तब तक इसमें डार्क कलर ना आ जाए। और ये देखिए हमारी मैगी का डार्क कलर आ गया है। वही इतना ही हमें इसको कुक करना है। और अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। अब मैगी को हमें इस तरह से सेट करना है कि बीच में होल रहे इस तरह से। ये देखिए अब इसमें हम दो चम्मच पानी डाल देंगे। हमें सिर्फ दो चम्मच ही पानी डालना है। और पानी डालने के बाद इसको हम ढक देंगे। पाँच मिनट के लिए हम इसको ढक के रख देंगे। इतने हम अपनी सारी वेजिटेबल्स काट लेंगे। एक टमाटर लिया है, एक हमने हरा प्याज लिया है, धनिया लिया है, एक मिर्ची ली है और एक प्याज लिया है। अब इनको हम बारीक काट लेंगे। ये देखिए हमने सारी वेजिटेबल्स बारीक काट ली हैं और पाँच मिनट हो गए हैं। अब कढ़ाई का ढक्कन हटाएंगे। हमारी जो मैगी है वो अच्छे से कुक हो गई है। मैगी में पानी डालने से जो मैगी के अंदर थोड़ा बहुत कच्चापन रह जाता है वो इससे ठीक हो जाता है और मैगी ज़्यादा क्रिस्पी बनती है, तो इसलिए इसमें थोड़ा पानी डाला जाता है। और ये देखिए एकदम क्रिस्पी बन गई है। अब हम इसे एक बड़े बाउल में निकाल लेंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही हमें इसमें वेजिटेबल्स डालनी है। और देखिए इसमें हमने सारी मैगी डाल ली है। अब इसमें हम जो वेजिटेबल्स हैं उनको हम डाल देंगे। सबसे पहले हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज डालने के बाद इसमें हम हरे प्याज डाल देंगे। फिर इसमें हम टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद इसमें हरी मिर्ची डाल देंगे। हरी मिर्ची ऑप्शनल है, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। आप इसकी जगह आप लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। फिर इसमें हम धनिया डाल देंगे। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले इसमें maggi masala डालेंगे। Maggi masala पूरा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा डाल देंगे ताकि इससे अच्छा टेस्ट आ जाए। अब इसमें हम चाट मसाला डाल देंगे। चाट मसाला डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। मैंने हरी मिर्च डाली है इसलिए मैं लाल मिर्च स्किप कर रही हूँ। एक मैंने मट्ठी ली है, इसको हमने क्रश करके डाल दिया है। आपके पास अगर मट्ठी है या कोई भी नमकीन रखी है तो आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने थोड़ी सी नमकीन डाली है।
आप कोई भी नमकीन इसमें डाल सकते हैं, इससे ज़्यादा टेस्टी बनती है।
और ये देखिए, अब हम इन सबको हम मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हमने एक बड़ी चम्मच केचप ली है।
केचप को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए, हमारी भेल बनके एकदम रेडी है। जब भी आपको थोड़ी बहुत भूख लगे तो आप ये भेल बना के खा सकते हैं। और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी है। तो एक बार आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। और बहुत कम टाइम में बन के ये तैयार हो जाती है और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये एकदम स्ट्रीट साइड जैसी भेल बनी है। आप इस भेल में अपनी मनचाही सब्जियाँ डाल सकते हैं। घर में नमकीन, मट्ठी जो भी रखा हो वो इसमें डाल के इसको और भी टेस्टी बना सकते हैं। और ये देखिए पास से हमारी जो हमारी भेल है, ये कितनी कलरफुल बनी है। Thanks for watching.